तो REFLECTION OF LIGHT में जो है सो कि हम लोग कहाँ तक पढ़े थे बताएँगे आप? समतल दर्पण के, ठीक है। तो प्रॉपर्टीज ऑफ प्लेन मिरर खत्म हो गया था ना, यहाँ से हम लोगों को शुरू करना था ना। पढ़ो टॉपिक क्या है, जरा हेडिंग देखना सब लोग। स्फेरिकल बउआ, इसको ना हम लोग अपनी भाषा में कहते हैं गोलीय दर्पण। मातृभाषा में क्या कहते हैं? गोलीय दर्पण। तो चलो मैंने हेडिंग लगा दिया यहाँ पे, गोलीय दर्पण। ये क्या चीज होता है? अच्छा, आप में से कितने लोग फुटबॉल देखे हैं? हाथ उठाइए। खेले भी हैं? अच्छा, ये देखो कुछ उसी के जैसा है ये, ठीक है। फिर अब मान लो कि ये कांच का बना होता, किस चीज का? जोर से बोलो। और ये खोखला होता, अंदर से खोखला, क्या होता? खाली खाली। हाँ, तो जैसो कि अंदर से खोखला होता, ये कांच का बना होता शीशा, और इसको हम क्या करते हैं, ईंटा से मार के तोड़ देते हैं, ठीक। तो उसके बाद हम आपको नहीं तोड़ देते हैं, लेकिन पढ़ाई के क्रम में बात समझिए, क्योंकि समझ रहे हैं कांच का खोखला सुंदर होता, बढ़िया होता, चमकाऊ होता ना, तो उसका कोई कारण होता, आप ऐसे ही थोड़ा ना तोड़ देते, समझिए बात। फिर भी ये खोखला होता, गोला होता, कांच का होता, और पढ़ने के लिए मान लीजिए ईंटा से मार के इसको तोड़ देते, तो उसमें टुकड़ा मिलता, उस टुकड़े को पकड़ते तो उसमें से सोचो, एगो मान लो इधर से एगो टुकड़ा ऐसे जैसे मान लो तरबूजा होता, कच्चा तरबूजा, तरबूज समझते हो ना, वाटर मिलियन, अगर मान लो यहाँ से आरी लेके ऐसा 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 ऐसे काट दें तो तरबूजा कटा जाएगा। थोड़ा कांच वाँच को फोड़ना पड़ता है, लेकिन कांच को काटने का भी आता है, औजार आता है, ठीक है, उसमें हीरा उरा का प्रयोग किया जाता है। हीरा बहुत ही कठोर होता है, तो कांच को जो आ, कांच काटा जाता है जिस यंत्र से, जिस उपकरण से, उसमें हीरा का प्रयोग किया जाता है बेसिकली। तो जाके चुरा मत लेना। हाँ भैया, शीशा काटे वाला कहाँ रख ले बनी, क्या बात है बाबू, मतलब शीशा काटे के बाद वही बाने ले गनी, वहाँ से हीरवा लगनी नोचे, खखोर खखोर के हीरा इकट्ठा करे वहाँ, ये सब नहीं करना है, समझा करो बात। तो अगर ये ग्लास का बना होता, खोखला होता, पारदर्शक होता, जिससे प्रकाश किरणें आर पार हो सकती, तो मैं क्या करता, इसमें से काट के एक साइड से निकालता। सोचो काट कैसे निकालोगे तो रोटी बनाने वाला तावा जैसा मिलेगा? नहीं मिलेगा। इधर से ऐसे ऐसे काटते काटते जाओगे तो इसे मिलेगा कि नहीं मिलेगा? अरे बोलो हाँ या ना। आई तो खोखला था, नहीं था, आई खोखला था तो अंदर से थोड़ा गड्ढा टाइप का मिलेगा। अब कड़ाही तो थोड़ा बड़का हो जाएगा, लेकिन कड़ाही छोटा सा इमेजिन करो, हल्का सा ऐसे टाइप का कड़ाही इमेजिन करो। आ रहा समझ में? हम भीख नहीं मांग रहे, समझ में आया? हाँ, तो समझा करो बात। तो ऐसा होता तो बेसिकली जो दर्पण होता है ना, गोलीय दर्पण, यहाँ पे दिख रहा है कुछ ऐसा? ये चीज कितने लोगों को दिख रहा है? जरा हाथ उठाना ये वाला।
अरे अभी तो दिख रहा है ना भाई। थोड़ा आपके तरफ़ से वो जैसा भी दिख रहा हो, लेकिन दर्पण होता ऐसा ही है, ध्यान रखना। अब ये दर्पण कैसा है बताओ जरा। ये तो समतल दर्पण है, इसका सतह कैसा है? समतल। लेकिन यहाँ पे गोलीय दर्पण आपको पढ़ना, उसका सतह थोड़ा सा ऐसे होगा। ये बात समझ आया? या तो अंदर से देखोगे तो ऐसा दिखेगा, या बाहर से देखोगे तो ऐसे दिखेगा। तरबूजा को बाहर से देखेगा तो ऐसा ही ना दिखेगा। नहीं आ रहा समझ में? तो समझा करो बात। गोलीय दर्पण होता क्या, spherical mirror होता क्या है? तो परिभाषा सुनना सही से। कांच के, बोलो मेरे साथ साथ, कांच के खोखले गोले का एक टुकड़ा होता है जिसका एक सतह रंगा रहता है और दूसरा परावर्तक होता है। समझ आया? अब समझा करो बात। अब मान लो कि कढ़ाई है तो ऐसे तुमको दिखाए तो ऐसे गोल दिखेगा, लेकिन कढ़ैया को जो है ऐसे कढ़ाई दिखाएँगे तो तुमको दिखेगा ना? तो कढ़ाई से होता है ना, उसी को उठा कर ऐसे दिखाएँगे, मतलब ऐसे दिखाएँगे तो दिखेगा ना, तो सामने से तुमको गोल दिखेगा, लेकिन वो कढ़ैया को पकड़ के हम ऐसे दिखाएँगे तो बताओ वो ऐसे दिखेगा कि नहीं दिखेगा? बोलो हाँ या ना। अरे समझ में? लेकिन याद रखना ये लाइन नहीं है, ये ऐसा है। अब बोर्ड पे दिखने भी लगता है कि वो लाइन है, लेकिन दर्पण ऐसा है। इधर से आके अपना मुँह देख सकते हो, लेकिन मुँह देखे दिखेगा कि नहीं दिखेगा उसमें, उसका कंडीशन है, बाद में भी सीखेंगे। समझ आया? कोई दिक्कत? कोई दिक्कत? तो इसमें दो सतह, ध्यान से सुनो। ये क्या था? ये कहाँ से आया? कांच के खोखले गोले का एक टुकड़े से बनाया गया। किससे बनाया गया? वेरी गुड। कांच के खोखले गोले का एक टुकड़ा होता है गोलीय दर्पण, जिसका कोई भी एक सतह, या तो इधर अंदर वाला या बाहर वाला, ध्यान से सुनो मेरी बात, या तो इधर अंदर वाला या फिर मान लो कि ऐसा ही आपको एक और मिला होता, ठीक है, और इसमें आप क्या करते, आपको मन कर रहा था कि अंदर से हम नहीं रंगते, हम रंगते किधर से? बाहर से, तब भी ये गोलीय दर्पण कहलाता। ये भी गोलीय दर्पण है, ये भी गोलीय दर्पण है। समझ आया? दोनों में से किसी एक सतह को रंग दो। आई बात समझ में? तो बोलेंगे गोलीय दर्पण कांच के खोखले गोले का एक हिस्सा होता है, टुकड़ा होता है, भाग होता है, जिसका एक सतह रजतित होता है, रंगा रहता है, और दूसरा सतह परावर्तक होता है। आई बात समझ में? एक सरफेस कलर रहता है और दूसरा रिफ्लेक्टर होता है, परावर्तक होता है। ध्यान से सुनना। तो इसमें मैंने कौन सा रंगा? अंदर वाला। इसमें कौन सा रंगा? अब एक बात याद रखना, बार बार एक शब्द प्रयोग किया जाएगा, एक अवतल, और एक शब्द प्रयोग किया जाएगा उत्तल, ठीक है, कॉनकेव एंड कॉन्वेक्स, ठीक है। तो मैं जैसे बताता हूँ ऐसे याद रखना। देखो, जिधर सब्जी बनता है, सब्जी बनाते हो ना, तो गड्ढा होता है कि उभड़ा होता है?
तो सब्ज़ी धीरे चलाते हो तो वो जो सतह होता है अवतल। जिस सतह में हम खाना बनाते हैं, जिस तल में हम लोग खाना बनाते हैं या खाते हैं, वो अवतल होता है। और जो उभरा होता है वो उत्तल होता है। समझ आया? जैसे प्रसाद लेते हो ऐसे तो हाई वाला जो सतह है ये कौन सा है? अवतल। हाई वाला कौन सा है? तो प्रसाद ऐसे नहीं लेते हो? हाँ पूजा हो गया, प्रसाद दीजिए। ऐसा तो नहीं करते यहाँ, आप ऐसे मांगते हैं, हाँ कि ना? तो हम लोग अवतल, इसको इंग्लिश में कहते हैं कॉनकेव। क्या कहते हैं? ये कॉनकेव है, अवतल है। बोलो मेरे साथ साथ, अवतल है, कॉनकेव है। बोलो बोलो, समझ आया? अब सीखो एक चीज और, पहले इसके पास दोनों सतह है। बाहर इधर से देखो, इधर से देख के बताओ कौन सा सतह है। बोलो बोलो बोलो। हाँ, ये वाला सतह आपसे पूछा जाए, इधर वाला, इधर वाला, इस सतह को क्या बोलोगे? उत्तल। उत्तल को इंग्लिश में क्या कहते हैं? कॉन्वेक्स। क्या कहते हैं? अच्छा, ये जो अंदर वाला है इसको कहते हैं अवतल, इसको इंग्लिश में कहते हैं कॉनकेव। क्या कहते हैं? समझ आ रहा है? नहीं आ रहा है? ठीक है, थोड़ा कम दिख रहा है तो कलर वलर चेंज कर देता हूं मैं। तो ये कौन सा सतह है बताओ? अवतल। बाहर वाला हमने इसमें किसको रंगा है? अवतल को रंगा है, उत्तल को हमने छोड़ दिया है। समझ आया? इसमें बताना, इसमें भी अवतल उत्तल दोनों है कि नहीं है? हाँ, याद रखना, कड़ाही के अंदर, तावा के अंदर जब भी कोई गोलीय_दर्पण लोगे तो उसमें दोनों सतह होते हैं, अवतल और उत्तल। Concave surface and concave concave surface दोनों होते हैं। जैसे एक सिक्का में हेड और टेल हमेशा साथ साथ होता है, चुंबक में नॉर्थ और साउथ साथ साथ होता है, वैसे इसमें उत्तल अवतल दोनों। हाँ, ये अंदर वाला कौन सा है? वेरी गुड, जिधर खाना बनाते हो, जिधर खाते हो, ठीक है, सही बात समझ में। इधर बताओ, ये वाला सरफेस कहलाता है उत्तल। समझ आया? ऐसे ये उत्तल, ये वाला अवतल। समझ आया? छोलनी से चलाओ तो ये अवतल, ये वाला उत्तल। आगे बढ़े तो सुनो, अब आपसे पूछा जाए कि ये दोनों गोलीय_दर्पण हैं, इसमें कौन सा दर्पण अवतल है, कौन सा दर्पण उत्तल है? ध्यान से सुनना। तो जो रंगा गया है वो दर्पण का नाम नहीं कहलाएगा, उसके नाम से दर्पण का नाम नहीं होगा। जो नहीं रंगा गया होगा उसके नाम से दर्पण का नाम होगा। जैसे इसमें हमने किसको नहीं रंगा है ये बताओ, उत्तल सतह को नहीं रंगा है, अवतल सतह को हमने रंग दिया है, तो हम कहेंगे ये उत्तल दर्पण है। क्या कहेंगे? उत्तल दर्पण है। इसमें हमने अवतल को नहीं रंगा है, उत्तल सतह को रंग दिया है। फिर समझ में आ रहा नहीं आ रहा? कितनी बार बोलूं, इस सतह को क्या कहते हैं? उत्तल। इसको और अब मैं कह रहा हूं अगली बात ये कि जिसको नहीं रंगा गया उसको देख लो, वही दर्पण का नाम हो जाएगा। तो हमने अवतल को नहीं रंगा तो अवतल दर्पण, यहाँ उत्तल को नहीं रंगा उत्तल दर्पण। क्या भारी है क्या? ये समझ आया? कोई दिक्कत? तो गोलीय दर्पण की परिभाषा में लिखूं फिर, ये कितने तरह के होते हैं? कौन कौन? अवतल और उत्तल। समझ आया? अच्छा, आपसे पूछे कोई अब कि उत्तल दर्पण किसे कहते हैं, तो हम बोलेंगे वह दर्पण जिसका अवतल सतह रंगा रहता है। फिर से सुनो, उत्तल दर्पण किसे कहते हैं? वह दर्पण जिसका अवतल सतह रंगा रहता है और उत्तल सतह परावर्तक होता है। इसको परावर्तक क्यों कहते हैं? क्योंकि लाइट इधर से आएगा, इधर से रंग दिए तो इधर से लाइट काहे भेजेंगे? गजब हाल है। हम यहाँ पे दर्पण ले लिए, अब मिरर ऐसे है तो परावर्तन करना होगा, लाइट का रिफ्लेक्शन चेक करना होगा तो लाइट हेने से ना भेजेंगे कि ऐसे करके लाइट हेने से भेजेंगे। उस दिन तो यही हो रहा था, आप लोग हमको बताए नहीं। ठीक है, समझ में आ रहा है आपको? तो जिधर से नहीं रंगा होगा या पेंट किया हो, अच्छा कहिएगा सर ये तो कार्डबोर्ड है, अरे इसको चीर चार के निकालिए पीछे पेंट होगा। आई बात समझ में? आ, इधर तो इस सतह क्या बोल रहे हैं, वो कह रहे हैं निकालिए बबुआ, इसको चीरने से पहले हम तुमको चीरेंगे, आओ। कमाल का बात करते हो, बड़ी तुमको मजा आता है चीरफाड़ करने में। तो इसको हम बोलेंगे परावर्तक सतह, जिससे प्रकाश किरण का परावर्तन होता है उस सतह को क्या कहेंगे? बोलो। हाँ, बोलने से बुझाता है, बोलो। परावर्तक सतह। इसको क्या बोलेंगे? खैर अवतल उतल, ये दोनों समतल है पागला, ये समतल का एग्जाम्पल है। इसको कहेंगे रंगा हुआ सतह, रजतित सतह, कलई किया हुआ सतह, कलर्ड सरफेस। समझ आया? ठीक है। तो इसमें जो है सो कि सुनो सुनो, इसमें जो है सो कि हम बोलेंगे कि वह दर्पण जिसका अवतल सतह रजतित होता है, रंगा होता है तथा उत्तल सतह परावर्तक होता है, उत्तल दर्पण कहलाता है। वह गोलीय दर्पण जिसका उत्तल सतह रजतित होता है, रंगा होता है, लेकिन अवतल सतह परावर्तक होता है, अवतल दर्पण कहलाता है। समझ आया? परिभाषा लिख लिख के रट्टा मारोगे ना तो वैसे ही करना पड़ेगा, वैसा गोलीय दर्पण, वैसा गोलीय दर्पण, वैसा गोलीय दर्पण, वैसा करना पड़ेगा। बचपन में यही काम करते थे, करते थे कि नहीं करते थे? कोई सर कुछ याद करने के लिए दे दिए तो परिभाषा याद करने के लिए पूरा एकदम दो का दो दो दूनी चार, दो का दो दूनी चार, दो करते थे आप। अभी वैसे नहीं, सीखो चीजों को ठीक से देखो, ऑब्जर्व करो, उस पर टाइम दो और प्यार से पोलाइटली एकदम नॉर्म, एकदम विनम्र होकर के उस टॉपिक को समझो और याद करो। समझ आया? फिर एक दो बार घर पे रिवीजन मार लोगे, याद हो जाएगा। समझ आया? अरे इसको भी तो सहना है, कितना वजन उठाओगे, ज्यादा प्रेशर मत दो। समझ आ रहा नहीं आ रहा? वेरी गुड। तो समझ आ जाएगा। तो बताओ हमारा पेट का ई वाला सरफेस अवतल होता है कि उत्तल? जिसका पेट निकला होता है बोलो बोलो। उत्तल सतह है। हाँ कि ना? हम लोग का जो मूड़ी वाला सतह है बताओ। उत्तल है। समझ आया? हाँ तो अपने आसपास खोजो कहाँ कहाँ उत्तल है, कहाँ कहाँ अवतल है। चलो, आगे बढ़े। चलो, परिभाषा लिखो, फिर आगे बढ़ेंगे। लिखिए। गोलीय दर्पण कांच के खोखले गोले का, गोलीय दर्पण कांच के खोखले गोले का, यहाँ लिखते हैं, एक टुकड़ा होता है। जिसका एक सतह रजतित रजतित मतलब हाँ ब्रैकेट में रंगा लिख लेना, रंगा हुआ, रजतित होता है। तथा दूसरा बताओ क्या होता है, तथा दूसरा परावर्तक होता है। ये हो गया गोलीय दर्पण की परिभाषा। चलो नोट करेंगे, नोट करेंगे सभी लोग। यहाँ कर लीजिएगा जी, एस ई छोटा है वहाँ पे। हेडिंग लगाएंगे गोलीय दर्पण के प्रकार। अभी अभी आपको बता रहा था मैं ये दो तरह के कॉनकेव मिरर यानी बोले तो अवतल दर्पण, और एक कौन सा बताओ, कॉन्वेक्स मिरर यानी कि उत्तल दर्पण। अभी जो मैं आपको डायग्राम बना रहा हूँ ये डायग्राम आप बनाइए, थोड़े अच्छे से बनाइए। मैं आपको ये करके देता हूँ।
चलो देखना जरा। यहाँ पे मैं एक साइड से ऐसे मिटा देता हूँ, ठीक है? और फिर यहाँ से ऐसे इसको मिटा देता हूँ। आपको यहाँ पर ये बताना है कि इसमें जो है सो कि कौन सा उत्तल है और कौन सा अवतल है। कौन सा उत्तल दर्पण है और कौन सा अवतल दर्पण है, आपको बताना है। मैं इसको लिख देता हूँ ए, इसको लिख देता हूँ बी। चलो, ये अवतल है या उत्तल है? कुछ आवाज आया अवतल, कुछ आया उत्तल। एक बार फिर से, क्या है ये? अच्छा, इस बार पूरा अवतल हो गया। अच्छा, अवतल है ये। देखो, बाहर वाले सतह को हमने रंगा, जो उभरा हुआ है, तो जो बाहर वाला है तो उत्तल होता है, ये वाला। तो मैंने क्या समझाया था कि जो नहीं रंगा गया हो उस नाम का वो मिरर कहलाएगा। समझ आया? जहां से लाइट रिफ्लेक्ट होती है, जिधर से प्रकाश किरण परावर्तित होती है, उसके आधार पर दर्पण का नाम दिया जाता है। तो इधर हमने अवतल नहीं रंगा है, तो ये क्या है? अवतल दर्पण। ये क्या है? देखो, इसका उत्तल सतह बाहर वाला हमने नहीं रंगा है। ये बात समझ आया? और हमेशा ध्यान रखना, जिधर से आप रंग दोगे उधर वस्तु मत रखना, उधर से लाइट नहीं भेजोगे आप, लाइट इसमें इधर से भेजोगे, लाइट इसमें इधर से भेजोगे। समझ आया? चलो आपका मुझे टेस्ट लेना है, चलो फटाफट बताना। ये बताओ अवतल है कि उत्तल? पहला ही आवाज आया, पहला ही आवाज गलत आ गया। ये उत्तल कैसे हो गया? ये अवतल है, ठीक है, बाद में आप सबने सही कर दिए, मैं मानता हूं, लेकिन आप हड़बड़ा के ना, देखो हड़बड़ी का क्या हाल होता है पता है? दही चूड़ा, ठीक है। अब भोजन बनाने में तो समय लगता है ना भाई, जल्दी खाना होगा तो क्या कर सकते हो? जल्दी का भोजन दही चूड़ा, समझ आया? हाँ, आराम आराम का भोजन, वो भी दही मार्केट से खरीदना पड़ेगा, वरना दही पकाने में तो दो दिन लग जाता है, एक दिन सही से लग जाता है। चलो ये बताओ जरा, अवतल है ना? ठीक, तो आपको बातें समझ में आने चाहिए, ठीक ना? तो जिन लोगों ने उधर डायग्राम नहीं बनाया था वो ये बना लेंगे, ये लिख लेंगे, और जो लोग बना लिए फिर तो बात ही खत्म है। सुनो ध्यान से, एक चीज़ और है, मुझे चेक करना है ना, बताओ ना आप लोग अभी इतनी जल्दी क्यों हड़बड़ा गए आप लोग? हाँ पूछ तो रहा हूँ मैं, फिर रुको। ये बताओ कौन सा दर्पण है ये? इस बार सही था, उत्तल दर्पण है। चलो ये बताओ हाँ? उत्तल दर्पण है, यानी कॉन्वेक्स। पकड़ ले रहे हो आप लोग। बस उत्तल बाहर नहीं रंग रहा हूं मैं, सिंपल है। कोई कैसे भी दे दे ना, मैं टेढ़ा करके दे दूं कंफ्यूज करने के लिए जानबूझ के। बताओ बताओ कौन सा? इस पर अंदर वाला नहीं रंगा, जिधर खाना खाते हो, जिधर गड्ढा होता है, जिधर अवतल होता है। हाँ ना बोलो, कितनी बार बोलूं, समझ आया? अवतल उतल पहचानने में तकलीफ होगी नहीं होगी ना? क्लियर है? तो कैसे भी टेढ़ा ओढ़ा करके कोई देगा, कंफ्यूज नहीं करोगे ना? चलो तो जल्दी से बना लो तो हो गया। चलो आगे देखो, ये हमारा कौन है? कॉनकेव मिरर। अब इनके परिभाषा लिखने हैं, बोलो। अब परिभाषा आसान है कि नहीं है? देखो ऐसे बोलेंगे, वह गोलीय दर्पण, क्या बोलेंगे? जिसका उत्तल सतह रजतित होता है तथा अवतल सतह परावर्तक होता है, क्या कहलाता है? अवतल दर्पण कहलाता है। समझ आया? कोई दिक्कत? लिखना जरा, अवतल दर्पण। नाइन्थ वाला बाजी लगाया सबका जी। अवतल दर्पण लिखना ना ना, धीरे धीरे, मेरे को डॉक्टर प्रॉब्लम <laughs> क्रिएट कर देगा। वह गोलीय दर्पण, मैं बहरा हो जाऊंगा भाई, जितना तेज बोलते उतना ही काफी है। वह गोलीय दर्पण जिसका उत्तल सतह, जिसका उत्तल सतह रंगा रहता है तथा अवतल सतह परावर्तक होता है, अवतल सतह परावर्तक होता है, अवतल दर्पण कहलाता है। क्या फिर से इसका चित्र बनाने की जरूरत? समझ में आ जाएगा? चलो डेफिनेशन जल्दी से लिख लो, आगे बढ़ जाते हैं। आप लोग बताए नहीं, यहाँ पे ख़त्म हो गया है ये। कब ख़त्म हुआ बताना चाहिए नहीं, ब्लैंक हो जा रहा है, वीडियो ही बंद हो जाएगा तो फिर कैसे होगा।
अवतल दर्पण क्या है बताओ? वह गोलीय दर्पण जिसका उत्तल सतह रंगा रहता है तथा अवतल सतह परावर्तक होता है, अवतल दर्पण कहलाता है। कोई दिक्कत? चलो नोट करो जल्दी से। अब कॉन्वेक्स मिरर यानी कि उत्तल दर्पण, बिल्कुल हेडिंग लगाना जरा, उत्तल दर्पण लिखेंगे। वह गोलीय दर्पण जिसका कौन सा सतह बताओ? वेरी गुड, जिसका अवतल सतह रंगा होता है तथा कौन सा उत्तल सतह, बढ़िया, उत्तल सतह परावर्तक होता है, बिल्कुल, कॉमा क्या कहलाता है? उत्तल दर्पण कहलाता। समझ आया? आप लोग बोलो ही मत, बोलने से ही वो जा रहा है शायद। शायद हो सकता है उसकी फ्रीक्वेंसी पकड़ती हो कुछ। अच्छा इसको देखते रहो तो ये जाता ही नहीं, ना देखो तो चला जाता है। शर्मा रहा है, नहीं नहीं ऐसा नहीं। चलो ठीक है, ये हो गया। अच्छा एक चीज बताऊं शॉर्टकट, जब अवतल पूछा जाए ना तो याद रखना कि जो पूछा जाए उसका उल्टा रंगा रहता है। जैसे अवतल दर्पण में उत्तल सतह रंगा रहता है और उत्तल दर्पण में अवतल सतह रंगा रहता है। समझ आया? कोई दिक्कत? आगे जो है सो कि some important points related to spherical mirror, गोलीय दर्पण से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण बिंदु। ये जितने सारे पॉइंट्स अभी हम लोग पढ़ने वाले हैं ना, ये पूरे चैप्टर खत्म होते होते ये सब काम आने वाले हैं, इसलिए इन सभी बिंदुओं को ठीक से समझना, जो भी दिक्कत हो जरूर पूछना, ठीक है। वक्रता केंद्र, तो चलो हम लोग यहाँ हेडिंग लगा लेते हैं, बोलो जल्दी से, वक्रता केंद्र।
ठीक है? देखो, ये वक्रता केंद्र क्या होता है? बहुत सिंपल तरीके से समझते हैं, ठीक है? क्या तरीका होता है समझने का, ध्यान से सुनो। हम लोग जो गोलीय दर्पण बनाते हैं, वो किस चीज़ से बनाते हैं बताओ? कांच के खोखले गोले से। बोलो बोलो, कांच के खोखले गोले से। अब मान लो कि मेरे पास यहाँ पे ये जो है, एक कांच का खोखला गोला है, ठीक है? देखो तो इसमें से अगर मैं क्या करूँ, यहाँ से ये वाला हिस्सा ऐसे काट के निकाल दूँ, इधर वाला, थोड़ा सा इधर ज़्यादा मिटा देता हूँ, ये वाला तो ये जो हिस्सा मेरे को मिलेगा, इसको मैं क्या कर देता हूँ कि इसको एक तरफ़ से, जैसे इसका पीछे वाला जो हिस्सा है, बाहर वाला ये वाला, जिसको आप उत्तल सतह भी कह सकते हो, मैं रंग देता हूँ। बताओ ये गोलीय दर्पण बना कि नहीं? बन गया। अब एक चीज़ आप मुझे बताओ कि ये जो गोलीय दर्पण बना है, ये किस गोले का हिस्सा था? अभी यहाँ पर एक गोला था ना, उसी गोले का हिस्सा था। और हर गोले का, ध्यान से सुनना, हर गोले का एक केंद्र होता है कि नहीं होता? एक सेंटर होगा कि नहीं होगा? होगा तो उसी सेंटर, इधर बीच में होगा कहीं? उसी गोले के सेंटर को, उसी गोले के केंद्र को इस दर्पण का वक्रता केंद्र कहेंगे। हमसे किसी ने पूछा, इस दर्पण का वक्रता केंद्र बताओ। ध्यान से सुनना, हमसे किसी ने पूछा, इस दर्पण का वक्रता केंद्र बताओ। हम सबसे पहले ये सोचेंगे कि ये दर्पण किस गोले का हिस्सा है। तो ये अगर ये दर्पण इस गोले का हिस्सा था, अरे मैंने तो यहाँ मिटा दिया था ना, ये तो पूरा ऐसे था ना दोस्त, नहीं आ रहा समझ में। तो ये इस गोले का ही ये हिस्सा है, टुकड़ा है तो इस गोले का जो केंद्र था वही केंद्र इस दर्पण का क्या कहलाएगा? वक्रता केंद्र। कितने लोगों को ये बात समझ में आई? हाथ उठाओ। तो चलो अब मैं परिभाषा बोलता हूँ, ध्यान से सुनना और यहीं का यहीं याद करोगे, ठीक है? ऐसे बोलेंगे, बोलना मत अभी आप। गोलीय दर्पण जिस खोखले गोले का टुकड़ा होता है, गोलीय दर्पण जिस खोखले गोले का टुकड़ा होता है, उस गोले के केंद्र को ही वक्रता केंद्र कहते हैं। समझ आया? गोलीय दर्पण जिस खोखले गोले का टुकड़ा होता है, भाग होता है, हिस्सा होता है, उस गोले के केंद्र को ही क्या कहते हैं? वक्रता केंद्र कहते हैं। नहीं समझ आया? नहीं आया? आया सच में? ठीक है, कोई दिक्कत? तो अब आ, सुनो सुनो, अगर आपसे किसी ने पूछा ऐसे देख करके कि ये रहा, ध्यान से सुनो, ये रहा मेरे पास एक दर्पण है, बताओ इसका वक्रता केंद्र किधर होगा और कहाँ होगा? तो मैं क्या करूँगा, सुनो, मैं इमेजिन करूँगा। क्या इमेजिन करूँगा? सोचूँगा कि अगर मैं इसको पूरा गोला बनाऊँ तो इसका सेंटर कहाँ जाएगा, इसका केंद्र किधर होगा, इधर कहीं आएगा। इमेजिन करो, सोचो सोचो, आया ना? तो इसका वक्रता केंद्र इधर होगा कहीं, हाँ या ना? अगर कोई गलती से हमको भुलवाएगा, ना ना बउआ एगो चॉकलेट देता नहीं हेने कह दो, तो तुम करोगे गलती?
नहीं करना। आप मुझे बताओ, जरा बताना, सोच समझ के बताना, मैं इधर अंदर वाला सरफेस रंग देता हूँ, बताओ इसका वक्रता केंद्र किधर होगा? इधर होगा कि इधर होगा? मतलब ए की तरफ़ होगा कि बी की तरफ़ होगा? ए की तरफ़। मुझे तो बड़ा अच्छा लगा भाई, आप समझ गए। समझ आया? देखो, वक्रता केंद्र देखते समय ये नहीं देखना है कि किधर रंगा है, किधर नहीं रंगा है। समझ आया? वक्रता केंद्र इधर होगा। समझ आया? अगर इसको मैं गोला बनाऊँगा तो सेंटर इधर आएगा, इधर नहीं आएगा। अगर मैं इसको गोला बनाता तो ये गोला बनता, सेंटर यहाँ आता। इसको मैं गोला बनाऊँगा तो सेंटर कहीं इधर आएगा। नहीं आया समझ आया? याद हो जाएगा? तो गोलीय दर्पण जिस खोखले गोले का टुकड़ा होता है, गोलीय दर्पण कांच के खोखले जिस खो, गोलीय दर्पण कांच के जिस खोखले गोले का टुकड़ा होता है, उस गोले के केंद्र को ही क्या कहते हैं? वक्रता केंद्र कहते हैं। समझ आया? एक दो बार घर पे पढ़ोगे, याद हो जाएगा। फिर परिभाषा लिख लें हम लोग अब। चलो लिखो जरा। Some important points related to spherical mirror. Heading लगा लेना। गोलीय दर्पण से संबंधित, लगाओ लगाओ हेडिंग। गोलीय दर्पण से संबंधित, गोलीय दर्पण से संबंधित मुख्य बिंदुएँ। कम लिखा है तो कुछ लगा ही सकते हैं एग्जैक्टली अगर हिंदी आपको चाहिए तो। गोलीय दर्पण से संबंधित मुख्य बिंदुएँ, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग किसकी परिभाषा लिखने वाले हैं बताओ? वक्रता केंद्र। गोलीय दर्पण गोलीय दर्पण जिस खोखले गोले का गोलीय दर्पण जिस खोखले गोले का टुकड़ा होता है, कॉमा, उस गोले के केंद्र को ही उस गोले के केंद्र को ही क्या कहते हैं बताओ? वक्रता केंद्र कहते हैं।
अच्छा ध्यान रखना, इसको हम लोग सी से दर्शाते हैं। किससे दर्शाते हैं? इसे बड़ा वाला सी, कैपिटल सी, ठीक है, इसे कैपिटल सी से सूचित करते हैं, सूचित करते हैं, दर्शाते हैं, इंडिकेट करते हैं, सब एक ही बात है। It's indicate by capital C. तो यहाँ पे देखो तो जहाँ पे ये ब्लू वाला सेंटर में पॉइंट है, इसको सी लिख दें। इस पॉइंट का नाम आज से क्या हो गया? सी, सेंटर ऑफ कर्वेचर, वक्रता केंद्र। समझ आया? चलो आगे देखिएगा जरा, बोलो रेडियस ऑफ, हाँ ये रहा हम लोगों का वक्रता त्रिज्या। क्या रहा? अब एक चीज आपको बताऊं, ये परिभाषा जिसको याद हो गया ना, ध्यान से सुनो, वो दोनों परिभाषा ठीक से याद करेगा, क्योंकि क्या बदलने वाला, ध्यान से सुनो। त्रिज्या किसको कहते हैं जरा बताना। सेंटर से यहां तक का जो डिस्टेंस होता है इसको त्रिज्या कहते हैं कि नहीं कहते हैं? बोलो हाँ या ना। तो यहाँ आ जाओ, चाहे इधर चले जाओ, इधर चले जाओ, यहाँ आ जाओ, त्रिज्या तो चारों तरफ बराबर ही होता है। हाँ ना बोलो, नहीं आ रहा समझ में? मैंने चरखा बना दिया क्या? कोई नहीं, आगे बढ़े, सुनो ध्यान से। तो परिभाषा में क्या बदलेगा देखो, वक्रता केंद्र के जगह आएगा वक्रता त्रिज्या। परिभाषा में क्या बदलेगा देखो, गोलीय_दर्पण जिस खोखले गोले का टुकड़ा होता है उस गोले की त्रिज्या को ही वक्रता त्रिज्या कहते हैं। केंद्र की जगह सिर्फ क्या आ जाएगा? त्रिज्या। तो जिसको हो गया ये परिभाषा याद, उसको भी हो जाएगा अगला परिभाषा याद। समझ आया? तो वक्रता त्रिज्या क्या है समझ आया? तो यहां पे आप बताओ वक्रता त्रिज्या की परिभाषा लिख लोगे खुद से? बोलो हाँ या ना? तो ये आपके होमवर्क में रहेगा। ये पहली ऐसी परिभाषा जो मैं आपके लिए छोड़ रहा हूं, कर लोगे? और वक्रता केंद्र को दिखाते हैं सी से, वक्रता त्रिज्या को दिखाते हैं कैपिटल आर से। समझ आया? और वक्रता त्रिज्या लेंगे यहां से लेकर के यहां तक। समझ आया? अच्छा कोई मान लो ऐसे ले लिया तो अब वेरी गुड, बहुत अच्छा। ये बोलो हाँ या ना? समझ आया? कोई दिक्कत है? चलो लाइट गया, जाने दो, कोई दिक्कत नहीं।
तो वक्रता त्रिज्या की परिभाषा लिख लोगे? आगे देखो क्या है। पोल। पोल को हिंदी में हम लोग कहते हैं ध्रुव। क्या कहते हैं? ध्यान से मैं इसका हिंदी नहीं लिख रहा हूँ, हिंदी आपको खुद लिखने हैं। यहाँ से देख के नहीं लिखने हैं, ये इंग्लिश वालों के लिए है। आपको हिंदी यहाँ से सीखना है। समझ आया? वक्रता केंद्र यहीं लिख लोगे, इसी में कट के लिख लोगे। समझ आ रहा है ना? अगला टॉपिक हेडिंग लगाना, क्या हेडिंग लगाओगे? वक्रता त्रिज्या, ठीक है? और परिभाषा क्या लिखोगे? बढ़िया, गजब बोले ना आप लोग, खिचड़ी हो गया पूरा। समझ आया? एकदम खिचड़ी लिख के लाना है। कल मैं सबकी कॉपी चेक करूँगा। सुनो ध्यान से। ध्रुव, देखो ये इससे आसान परिभाषा कुछ भी नहीं मिलेगा तुमको इस चैप्टर में। गोलीय_दर्पण के मध्य बिंदु को ध्रुव कहते हैं। गोलीय_दर्पण के मध्य बिंदु को, इससे आसान कोई परिभाषा मिलने वाला, समझ आया? अगर ये भी आपको याद नहीं है तो लाना था आपकी जिंदगी पे। आई बात समझ में? आपको राख फाँक लेना चाहिए, ठीक है? हाँ, गोलीय, बोलो बोलो, गोलीय_दर्पण के मध्य बिंदु को क्या कहते हैं? मध्य बिंदु को, अच्छा ध्रुव को दिखाते हैं पी से। किसे दिखाते हैं? यहाँ ब्रैकेट में पी लिख दें, ध्रुव कहते हैं, पोल। आई बात समझ में? अब सुनो दिखाते कैसे हैं इसको, देखो दर्पण मान लो ऐसा है, ये दर्पण है, चलो बताओ ये अवतल है कि उत्तल है? वेरी गुड, अवतल है। क्या है बोलो? तो इसके ठीक जो बीच में होगा ना, ये दिख रहा है आप लोगों को? नहीं दिख रहा, झूठ का है बोल रहा हो। ये आपको दिख रहा है? इसको हम लोग क्या बोलेंगे? जोर से बोलो। ये रेड वाला पॉइंट, इसको क्या बोलेंगे? और इसको दिखाएँगे पी से। चलो बताना जरा, इसका वक्रता केंद्र किधर जाएगा? अरे बोलो बाबू भैया बोलो, किधर जाएगा? इधर ना। वेरी गुड। तो अब बहुत दूर मत लेके चले जाना, थोड़ा इमेजिन करना कि अगर ये गोला बनेगा, गोला बनेगा तो कितना बड़का बनेगा, थोड़ा सा अंदाजा लगा ही सकते हो। अरे बोलो हाँ या ना? तो इसका सेंटर क्या कह रहा है, कहीं इधर होगा, हाँ ना बोलो। ये हो गया सेंटर। अच्छा वक्रता त्रिज्या किधर जाएगा? देखो केंद्र से दर्पण तक, अरे बोलो हाँ या ना। ऐसे भी जा सकते हो, ऐसे भी जा सकते हो। ये सब क्या है बताओ?
त्रिज्या है। समझ आया? तो हम लोग ज़्यादा प्रेफर करते हैं, ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, सी और पी को ठीक ऐसे मिला देते हैं सीधे। एक कहावत है ना, सीधी उंगली से घी निकल जाए तो टेढ़ा काहे वो करना, ना निकले तो टेढ़ा कर लेते हैं, तभी तो मुहावरा बना। अरे बोलो हाँ ना। चलो वापस आते, ये समझ आया? तो ये गोलीय दर्पण का मध्य बिंदु ध्रुव, ये वक्रता केंद्र, ये वक्रता त्रिज्या। समझ आया? नहीं आया? अब सुनो, ये जो ध्रुव है ना, थोड़ा सा इसका जो है सो कि रियलिटी आपके सामने आना चाहिए। क्या रियलिटी आना चाहिए? अगर मान लो कि मैं कहूं कि मेरा हाथ गोलीय दर्पण है, थोड़ी देर के लिए मान लो कि ये ऐसे गोला है, ये तावा के जैसा, रोटी बनाने वाले तावा के जैसा। तो अगर मैं आपसे कहूं कि इधर से लाइट परावर्तित हो गई है, पीछे वाला रंग दिया मैंने, ये अवतल हुआ कि उत्तल? अवतल दर्पण हुआ। बेटा ध्यान देना, अवतल दर्पण हुआ ना। अब सोच के देखो कि इसका ध्रुव कहाँ होगा, बताओगे? हाँ, ये जो गोला एकदम सर्कल के फॉर्म में आपको तावा दिख रहा है ना, उसके ठीक बीच में जो पॉइंट होगा वो होगा। आप ये मत समझना कि ये जो लाइन दिख रहा है बस लाइन पे होगा, ये जो तावा होता है ना वो ऐसे आपको दिखाई दे रहा है। तो बोर्ड पे थोड़ा सा ये टू डी बोर्ड होता है, सतह होता है, सतह पे मतलब वैसे क्या बोलते हैं जिसमें लंबाई चौड़ाई ऊंचाई होती है उसके थ्री, उसको थ्री डी बॉडी कहते हैं, थ्री डायमेंशनल बॉडी कहते हैं। तो उनको दिखाने में थोड़ी कभी-कभी कठिनाई होती है और आपको फील करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। लेकिन ध्यान रखना, ये मध्य बिंदु बस उसके, ये नहीं कि तावा ऐसे रखा हुआ है तो यहाँ ऐसे जो तावा ऐसे जा रहा है ऐसे यहाँ मध्य बिंदु ध्रुव है ना, तावा ऐसे है और रोटी पूरा बनता है ना, तो रोटी के बीच में जो होगा ना वो ध्रुव है। नहीं समझ आया? ये बताओ मध्य बिंदु किधर होगा? इधर कहीं आएगा। समझ आया? वो ध्रुव है। क्लियर? कंफ्यूजन नहीं ना है? तो मुख्य बिंदु में गोलीय दर्पण से संबंधित मुख्य बिंदु में हमने सबसे पहला क्या पढ़ा? वक्रता केंद्र, दूसरा वक्रता त्रिज्या और तीसरा ध्रुव। समझ आया? और शुरू में हमने क्या पढ़े? गोलीय दर्पण की परिभाषा, ये दो प्रकार के होते हैं, अवतल और कौन से सतह को अवतल कहेंगे, कौन से सतह को उत्तल कहेंगे, ये क्लियर हो गया। कब अवतल दर्पण कहलाएगा, कब उत्तल दर्पण, क्लियर हो गया? बोलो हाँ या ना। आगे बढ़े, चलो मिलते हैं कल।